सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके प्यारे चैनल JR Tutorials में। सो, बच्चों कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे लोग आपकी पढ़ाई एकदम बढ़िया चल रही होगी। सो, जैसा कि आपको पता है कि हमने ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया था हमारा सेवेंथ लेसन जिसका नाम है Cell Division. ठीक है, Cell Division के ऑलरेडी दो लेक्चर हम लोग ने देख लिए हैं। कौन कौन से? जो फर्स्ट वाला लेक्चर था उसमें मैंने आपको इंटरफेस समझाया था। ठीक है, इंटरफेस क्या होता है वो सारी चीजें हम लोग ने डिस्कस की थी हमारे फर्स्ट लेक्चर में। जो सेकंड लेक्चर था उसमें मैंने आपको माइटोसिस समझाया था। तो माइटोसिस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। अगर आपने ये दोनों लेक्चर नहीं देखे हैं तो पहले मैं रिकमेंड करूंगा कि आप जाके पहले वो लेक्चर देख लीजिए, उसके बाद इसके ऊपर जंप करिए ताकि आपको चीजें ज्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएंगी। ठीक है, तो आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं लेक्चर नंबर थ्री, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे मेनली मियोसिस के बारे में कि मियोसिस होती क्या है और कितने स्टेप्स में ये डिवाइडेड है। ठीक है, इस लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बातें बताना चा, चाहता हूं। जैसे कि हमारा JR Tutorials का जो एप्लीकेशन है वो भी प्ले स्टोर पे आ चुका है, तो अगर आप तक अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किया तो उसे डाउनलोड जरूर से कर लेना। ठीक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग ऐप है, बहुत सारी चीजों में आने वाली है। ठीक है, जैसे आपके कोर्सेज उसमें उसके अंदर आएंगे, आपके टेस्ट सीरीज आएंगे, बहुत सारी चीजें उसके अंदर आने आने वाली है। फ्री ऑफ कॉस्ट एप्लीकेशन है, तो जरूर से डाउनलोड कर लेना। अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं, ठीक है, मुझसे कुछ डाउट पूछना चाहते हैं, मुझसे बातें करना चाहते हैं, तो डायरेक्टली आप मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे आके मुझे मैसेज कर सकते हैं। आपको कुछ डाउट पूछना है तो आप वो भी कर सकते हैं, आपको कुछ बातें करनी है तो आप वो भी कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको मुझे अप्रिसिएशन देना है कि सर आपका पढ़ाया हुआ मुझे समझ में आता है, तो ये भी आप आके मुझे बता सकते हैं। ठीक है, इतनी बातें क्लियर है, बहुत सारे बच्चे करते हैं तो आप भी आके कर सकते हैं। तो आज से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, आज इस लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा मियोसिस। ठीक है, तो मियोसिस होता क्या है, पहले बात सेल साइकिल होती क्या है। ठीक है, सेल साइकिल को थोड़ा सा रिविजन कर लो। सेल साइकिल की हम लोग ने बात की थी। ठीक है, तो सेल साइकिल क्या है कि जब एक साइकिल, एक सेल कंप्लीटली डिवाइड हो जाता है दो अलग अलग डॉटर सेल में। ठीक है, एक cell that is parent cell, इसको हम लोग क्या कहेंगे, पेरेंट सेल। ठीक है, और जब इसका डिवीजन होता है, ठीक है, जब इस पेरेंट सेल का क्या होता है, डिवीजन होता है, तो ये डिवाइड हो जाता है दो पार्ट में, दो अलग अलग सेल में। एक, एक इस सेल को हम लोग क्या कहते हैं, डॉटर सेल। ठीक है, इस सेल को हम लोग क्या कहते हैं, डॉटर सेल। समझ में आ रही बात? ठीक है, तो पेरेंट सेल एक सेल आगे चल के दो पार्ट में डिवाइड होता है इस, और ये वहां पे क्या बनते हैं, डॉटर सेल बनते हैं। इसे हम लोग क्या कहते हैं, सेल साइकिल। ठीक है, अब ये पूरी की पूरी एक साइक्लिक प्रोसेस है। अच्छा, कुछ बच्चे ना जो ऑफलाइन में मुझसे पढ़ते हैं वो मुझसे क्या पूछते हैं कि सर इसको डॉटर सेल क्यों कहते हैं, ठीक है, इसे सन सेल क्यों नहीं कह सकते, इसको डॉटर ही क्यों कहते हैं। देखो क्या होता है पता है क्या, साइंटिस्टों ने क्या लॉजिक लगाया कि जब एक सेल से आगे चल के दो सेल बने, अब ये सेल से आगे चल के भी तो डिवीजन होगा, ठीक है, ये सेल्स भी तो आगे चल के डिवीजन करेंगे, तो ये सेल्स भी आगे चल के क्या करती है, डिवाइड करती है। मतलब ये सेल यहाँ पे फॉर्म होता है दो, इससे भी आगे चल के दो सेल फॉर्म होते हैं, और कोई भी, ठीक है, मतलब इसने क्या किया है, इस दो सेल को क्या दिया है, जन्म दिया है। और जन्म देने का काम किसका होता है, जनरली ह्यूमंस में फीमेल का होता है ना। ठीक है, तो फीमेल्स क्या करती है, जन्म देती है किसी को, और यहाँ पे इस सेल्स ने भी क्या किया है, क्या दो नए सेल्स को फॉर्म किया है, इसलिए जनरली हम लोग इसको क्या बोलते हैं, डॉटर सेल। ये हमारे साइंटिस्टों का लॉजिक है। ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं, हम लोग ऐसे पढ़ लेंगे। तो सेल साइकिल मैंने आपको क्या बताया था, सेल साइकिल दो पार्ट में डिवाइड होती है। ठीक है, सेल साइकिल दो पार्ट में डिवाइड होती है। एक है हमारा इंटरफेस ठीक है, एक है हमारा इंटरफेज, जिसे मैं क्या कहता हूं, प्रिपरेशन फेज, मतलब इसमें सेल क्या होता है, प्रिपेयर करेगा, ठीक है, सेल क्या करता है, प्रिपरेशन करता है Cell Division करने की। और दूसरा क्या होता है हमारा एम फेज, दूसरा कौन सा फेस है हमारा एम फेस। अब देखो इंटरफेस आगे चल के वापस कितने पार्ट में डिवाइड था, इंटरफेस आगे चल के वापस तीन पार्ट में डिवाइड था, एक था जी वन, एक था एस और एक था जी टू फेज, ठीक है। इसके अंदर मेनली प्रोटीन सिंथेसिस होता था और मोस्टली जितने भी सेल ऑर्गेनेलीज थे वो सारे के सारे डिवाइड हो जाते थे जी वन फेज में। एस फेज में क्या होता था, बहुत ही important process, that is DNA replication, DNA replicate हो जाता था, ठीक है। क्रोमोसोम के नंबर नहीं बढ़ते थे, क्या बढ़ जाता था, डीएनए का कंटेंट बन जाता था, बढ़ जाता था। फिर मैं अगर जी टू की बात करूं तो जी टू में भी क्या होता था, प्रोटीन सिंथेसिस हो रहा है, ठीक है। जी टू में भी क्या हो रहा है, प्रोटीन सिंथेसिस हो रहा है। साथ ही साथ जो माइटोकॉन्ड्रिया था, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट जो दो सेल ऑर्गेनेलीज थे वो डिवाइड होते थे किसके अंदर, जी टू के अंदर। फिर हम लोग ने बात स्टार्ट की थी एम फेज की, ठीक है, हम लोग ने बात किसकी स्टार्ट की थी, एम फेज की, जिसमें हम मैंने कहा था आपको कि एम फेज में दो टाइप के फेसेस हमको पढ़ने हैं, एक था mitosis, one is mitosis and the one is meiosis, ठीक है। तो माइटोसिस वाला जो चैप्टर है, सॉरी, जो माइटोसिस वाला जो टॉपिक है, ठीक है, वो हमने ऑलरेडी पूरा का पूरा कंप्लीट कर रखा है माइटोसिस वाला, ठीक है। बहुत ही अच्छा समझाया मैंने आपको लास्ट वाले लेक्चर में, अगर आपने नहीं देखा है तो देख जरूर से लेना। आज हम लोग डिस्कस करेंगे मियोसिस। देखो मियोसिस का इंटरफेस बिल्कुल सेम होता है माइटोसिस से, ठीक है। माइटोसिस के अंदर जैसा इंटरफेस चल रहा था, G one phase, S phase और G two phase, same to same phase किसमें चलती है, मियोसिस में भी चलती है, ठीक है। तो हमको इंटरफेस वापस पढ़ने की जरूरत नहीं है, हम लोग डायरेक्ट किस पे जंप करेंगे, मियोसिस में जंप करेंगे, ठीक है, कि मियोसिस आखिरकार होता क्या है। तो आओ थोड़ा सा समझते हैं, ठीक है, इसको मैं मिटा देता हूं और अब हम लोग थोड़ा समझते हैं कि मियोसिस आखिरकार होता क्या है। मैंने आप लोग को जो फर्स्ट लेक्चर था उसमें थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया था मियोसिस के बारे में कि एक्चुअल मियोसिस जो होता है ये कौन से सेल के अंदर होता है। जनरली मैंने आपको बताया था कि ये होता है जर्म सेल्स के अंदर। कौन से सेल्स के अंदर होता है ये, जर्म सेल्स के अंदर अंदर हम लोग को मियोसिस देखने के लिए मिलती है। अब जर्म सेल्स कौन से सेल्स होते हैं, जो कीड़े कीड़े मकोड़े होते हैं क्या जर्म्स, ऐसा नहीं है। जर्म सेल्स मतलब कौन से सेल्स, जो आगे चल के गैमेट का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है, जो आगे चल के क्या बनाते हैं, गैमेट बनाते हैं। तो मेल के अंदर मेल गैमेट बनेगा, मेल गैमेट क्या होता है, स्पर्म, ठीक है। फीमेल के अंदर फीमेल गैमेट बनेगा, फीमेल गैमेट कौन सा होता है, ओवम, एग या फिर ऊसाइट, जो भी कह लो, तीन नाम है फीमेल गैमेट के। तो उन सेल्स का फॉर्मेशन करने वाले सेल्स को, ठीक है, गैमेट्स का फॉर्मेशन करने वाले सेल्स को हम लोग क्या कहते हैं, जर्म सेल्स। और जर्म सेल्स के अंदर कौन सी प्रोसेस चलती है, मियोसिस, ना कि माइटोसिस। माइटोसिस किसके अंदर चलती थी, स्टेम सेल्स के अंदर चलती थी, सोमैटिक सेल्स के अंदर चलती थी, सही बात है। लेकिन मियोसिस किसके अंदर चल रही है, जर्म सेल्स के अंदर चल रही है। अब देखो माइटोसिस आगे चल के मैंने क्या बोला था, दो पार्ट में डिवाइड होते थे, एक न्यूक्लियस का डिवीजन और एक साइटोप्लाज्म का डिवीजन, ठीक है। देखो इसीलिए मैंने बोला था कि आप लास्ट वाला लेक्चर अगर देखोगे तो आपको चीजें ज्यादा समझ में आएंगी, क्योंकि बहुत सारी चीजें वहां से रिलेटेड है, ठीक है, बहुत सारी चीजें वहां से रिलेटेड है और कुछ कुछ चीजें यहाँ पे नहीं भी नहीं भी ऐड हुई है, ठीक है। तो हम लोग ने क्या किया था लास्ट टाइम पे, माइटोसिस को दो पार्ट में डिवाइड किया था, एक था न्यूक्लियस का डिवीजन और एक था साइटोप्लाज्म का डिवीजन। तो न्यूक्लियस के डिवीजन को मैं क्या कहता था, कार्योकाइनेसिस, और साइटोप्लाज्म के डिवीजन को साइटोकाइनेसिस। लेकिन इसके अंदर, ठीक है, इसके अंदर भी वो सारी चीजें होंगी, लेकिन एक स्टेप ज्यादा होगा, ठीक है।
माइटोसिस के अंदर एक सेल से आगे चल के दो डॉटर सेल बनते थे, ठीक है, एक सेल से आगे चल के दो डॉटर सेल बनते थे, लेकिन मियोसिस में एक सेल से आगे चल के चार डॉटर सेल बनेंगे, ठीक है। मियोसिस में आगे चल के एक सेल से कितने डॉटर सेल बनेंगे, चार डॉटर सेल बनेंगे। कैसे, देखो सबसे पहला एक सेल है, ठीक है, दिस इज द सेल जो बहुत ही खुश है क्योंकि इसके अंदर मियोसिस होने वाली है। अब ये आगे चल के डिवाइड होगा दो सेल में, ठीक है, ये किसमें डिवाइड होगा, दो सेल में। तो सर आप तो बोले चार बनेंगे, यहाँ पे तो दो ही बने, ठीक है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये दोनों सेल के अंदर वापस डिवीजन होती है, ठीक है, ये दोनों के अंदर क्या कितनी डिवीजन होती है, वापस डिवीजन होती है। मतलब ये सेल के अंदर वापस डिवीजन होगा तो यहाँ पे दो सेल बनेंगे। सिमिलर टू ये सेल के अंदर भी, ठीक है, ये सेल के अंदर भी वापस डिवीजन होगा तो यहाँ पे भी दो सेल बनेंगे, समझ रहे हो। तो यहाँ पे टोटल कितने सेल बनते हैं, चार सेल का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। टोटल कितने सेल का फॉर्मेशन होता है, चार सेल का फॉर्मेशन होता है एक मियोसिस के अंदर। इतने क्या, इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। तो अब मुझे इसका मतलब मियोसिस कितने पार्ट में डिवाइड हो जाएगी, दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगी। मतलब एक बार आप ये दो सेल फॉर्म करोगे, ठीक है, एक बार आप ये दो सेल फॉर्म करोगे वो एक प्रोसेस होगी, ठीक है, और दूसरी प्रोसेस क्या होगी, इन दोनों सेल से आगे चल के इनका फर्दर डिवीजन, ठीक है। इसीलिए जो मियोसिस टू है, ठीक है, इसीलिए जो मियोसिस टू है वो आगे चल के दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, ठीक है। मियोसिस टू आगे चल के दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, एक है मियोसिस वन, ठीक है, एक है हमारा मियोसिस वन, और जो दूसरी प्रोसेस है that is our meiosis two, ठीक है, एक है मियोसिस वन और एक है मियोसिस टू। तो मैंने आपको क्या पढ़ाया था एक बार कि मियोसिस टू को हम लोग रिडक्शनल डिवीजन कहते हैं। मियोसिस टू को रिडक्शनल डिवीजन क्यों कहते हैं? क्योंकि भैया जो क्रोमोसोम के नंबर है वो कम हो जाते हैं मियोसिस के अंदर, ठीक है। माइटोसिस के अंदर ऐसा नहीं होता था, माइटोसिस के अंदर क्रोमोसोम के नंबर जितने पेरेंट के पास थे उतने ही क्रोमोसोम के नंबर डॉटर के पास भी होंगे, लेकिन मियोसिस में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। मियोसिस में हम लोग क्या कहते हैं कि it is a reductional division, reductional division, ठीक है। मतलब यहां पे क्रोमोसोम के नंबर क्या होने वाले हैं, कम होने वाले हैं। मतलब अगर इसके पास 46 क्रोमोसोम होगा, ठीक है, अगर इसके पास क्या होगा 46 क्रोमोसोम होगा, तो इससे आगे चल के जो दो सेल बनेंगे इसके पास क्या हो जाएंगे 23 क्रोमोसोम, और इससे क्या इसके पास क्या हो जाएंगे टोटल 23 क्रोमोसोम। मतलब जो क्रोमोसोम के नंबर है वो रिड्यूस टू हाफ हो जाते हैं, ठीक है। क्रोमोसोम के नंबर क्या हो जाते हैं, रिड्यूस टू हाफ हो जाते हैं, आधे हो जाते हैं क्रोमोसोम के नंबर, ठीक है। अब आप लोग बोलोगे कि सर जब इसके आगे दूसरा डिवीजन होगा, मतलब ये भी डिवीजन होगा, तो क्या ये 23 का भी आधा हो जाएगा? ऐसा नहीं होगा, ठीक है। इसके आगे जो डिवीजन होगा इसमें रिडक्शन नहीं होती, इसका मतलब एक्चुअल रिडक्शन, ठीक है, एक्चुअल रिडक्शन किसके अंदर देखने मिल रही है, सिर्फ और सिर्फ मियोसिस वन में देखने मिल रही है, ठीक है। हमेशा याद रखना ये बात कि एक्चुअल रिडक्शन किसके अंदर देखने मिलती है, सिर्फ और सिर्फ मियोसिस वन में देखने मिलती है, मियोसिस टू के अंदर रिडक्शन नहीं होता। हालांकि और जो मियोसिस टू है ना, मियोसिस टू वो इक्वेशनल डिवीजन है, मतलब इसके अंदर अगर 23 क्रोमोसोम है तो इसके अंदर भी कितने होंगे 23, और इसके अंदर भी क्या होंगे 23। मतलब जो सेकंड स्टेप है उसमें क्रोमोसोम के नंबर कम नहीं होते। क्रोमोसोम के नंबर किसमें कम होते हैं, जो फर्स्ट स्टेप है, ठीक है, मियोसिस का जो फर्स्ट स्टेप है वहां पे क्या होते हैं, क्रोमोसोम के नंबर कम होते हैं। मतलब ये वाला जो स्टेप है यहां पे क्या हो रहा है, क्रोमोसोम के नंबर कम हो रहे हैं। समझ में आ रही बात?
तो ये है मियोसिस वन, ठीक है, ये वाला मियोसिस वन है और ये जो फेस हो रहा है इट इज मियोसिस टू। तो एक्चुअल रिडक्शन कहां पे हो रही है इसके हिसाब से, इसके हिसाब से एक्चुअल रिडक्शन कहां पे हो रही है, मियोसिस वन में। सो कहना है राइट, मैं ऐसा लिख सकता हूं कि मियोसिस वन में क्या होती है, एक्चुअल रिडक्शन, ठीक है, मियोसिस वन में क्या होती है, एक्चुअल रिडक्शन। और जो मियोसिस टू है वो तो हमारा इक्वेशनल डिवीजन है, लेकिन मैं इसको इक्वेशनल डिवीजन नहीं कहूंगा क्योंकि ऑलरेडी हम लोग ने इक्वेशनल डिवीजन माइटोसिस को कहा हुआ है, ठीक है, तो एक ही नाम दो लोग को नहीं दे सकते, तो इसको मैं ऐसे ही रहने दूंगा, ठीक है। और दो बहुत सारे बुक्स में ऐसा भी लिखा हुआ है, आपकी बुक में ऐसा लिखा हुआ है कि जो मियोसिस टू है इज एज लाइक एज, ठीक है, it is meiosis two as like as mitosis, मतलब ये सेम टू सेम है, ठीक है, मियोसिस टू क्या है, सेम टू सेम है माइटोसिस की तरह, ठीक है। इसलिए मैं आपको ज्यादा पढ़ाऊंगा भी नहीं माइटोसिस मियोसिस के बारे में, क्योंकि ऑलरेडी जो मैंने आपको माइटोसिस में पढ़ाया ना, वही सारे पॉइंट आप लोग को मियोसिस टू में लिखने हैं, सेम टू सेम आपको मियोसिस टू में लिखने हैं, बस आपको नाम चेंज कर देना है। वहां पे प्रोफेस था, यहाँ पे प्रोफेस टू हो जाएगा, ठीक है। समझाऊंगा मैं कैसे होता है वो सारी चीजें अभी आप, अभी आप लोग को बताऊंगा। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है कि मियोसिस दो फेजेस में डिवाइडेड है, दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक है मियोसिस वन और एक है मियोसिस टू। अब मियोसिस वन है, ठीक है, जो मियोसिस वन है वो भी आगे चल के दो फेज में डिवाइड हो जाता है, ठीक है। एक फेज का नाम है हमारे कार्योकाइनेसिस, ठीक है, कार्योकाइनेसिस हर बच्चे को पता होगा, कार्योकाइनेसिस का मतलब क्या है, न्यूक्लियर डिवीजन, ठीक है। लेकिन ये मियोसिस वन है, इसीलिए अब इस प्रोसेस को हम लोग कहेंगे कार्योकाइनेसिस वन, ठीक है। अब इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहेंगे, कार्योकाइनेसिस वन। समझ में आया, ठीक है, समझ में आया ये, ठीक है, इसे हम लोग क्या कहेंगे अब, कार्योकाइनेसिस वन। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। अब दूसरा दूसरा जो प्रोसेस प्रोसेस क्या होता है, साइटोप्लाज्म का डिवीजन, दैट इज साइटोकाइनेसिस वन, ठीक है। इसे आप कार्योकाइनेसिस वन कहोगे और इसे आप क्या कहोगे, साइटोकाइनेसिस वन, ठीक है। ऐसा वन मत दिखाना जैसे मैंने अभी दिखा दिया था, इसको ऐसा दिखाना, ठीक है। So it is a karyokinesis one और ये क्या है, साइटोकाइनेसिस वन। क्यों? क्योंकि हमको हमको ये तो पता चले, अभी मैं सीधा कार्योकाइनेसिस लिख दूं और इसके में भी कार्योकाइनेसिस लिख दूं तो पता कैसे चलेगा कि ये जो प्रोसेस चली है कार्योकाइनेसिस वाली, ये मियोसिस वन में चली थी कि मियोसिस टू में चली थी। इसको आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग ने क्या किया है, इसको कार्योकाइनेसिस वन नाम दे दिया है और इसको साइटोकाइनेसिस वन नाम दे दिया है। सिमिलर टू मियोसिस टू भी दो पार्ट में डिवाइड होगा, ठीक है। ये हो जाएगा कार्योकाइनेसिस टू, ठीक है, ये हो जाएगा कार्योकाइनेसिस टू और ये क्या हो जाएगा, साइटोकाइनेसिस टू। समझ में आ रही बात, ठीक है। ये किसमें डिवाइड हो जाएगा, साइटोकाइनेसिस टू, सी टू लिख दे रहा हूं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो जनरल सा समझ में आप लोग को, ठीक है। सो मियोसिस वन आगे चल के वापस दो पार्ट में डिवाइड है, मियोसिस टू भी आगे चल के वापस दो पार्ट में डिवाइडेड है, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। नाउ ये जो कार्योकाइनेसिस है, इसके टोटल कितने स्टेप होते हैं, हम लोग ने पढ़ा है माइटोसिस में, टोटल कितने स्टेप होते हैं, चार स्टेप होते हैं, ठीक है। टोटल कितने स्टेप होते हैं इसके, चार स्टेप होते हैं। कौन कौन से स्टेप हम लोग ने पढ़े थे, प्रोफेस, फिर मेटाफेस, फिर एनाफेज और लास्ट हमारा टेलोफेज, ठीक है। यही चार फेसेस हम लोग ने पढ़े माइटोसिस के अंदर। लेकिन ये क्या है, कार्योकाइनेसिस वन, ठीक है, कार्योकाइनेसिस वन, इसीलिए आप लोग को प्रोफेस वन लिखना है, ठीक है, मेटाफेज वन लिखना है, एनाफेज वन लिखना है और टेलोफेज भी वन लिखना है। समझ में आ रही बात, ठीक है। Prophase one, metaphase one, anaphase one, telophase one. वैसे ही सेम टू सेम, ठीक है, सेम टू सेम इसके, इसका जो कार्योकाइनेसिस है वो भी कितने, कितने पार्ट में डिवाइडेड है, चार पार्ट में डिवाइडेड है, ठीक है। तो इसका आ जाएगा प्रोफेस टू, ठीक है, इसका क्या आ जाएगा प्रोफेस टू, ये आ जाएगा मेटाफेज टू, ठीक है, ये कौन सा फेस है, मेटाफेज टू, फिर एनाफेज टू और जो लास्ट है हमारा दैट is telophase to. समझ में आ रही बात? ये वन और टू लगाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वरना कंफ्यूज हो जाओगे कि कौन सा जो प्रोसेस है वो मियोसिस वन में चल रहा है या मियोसिस टू में चल रहा है। समझ में आ रही बात, ठीक है, इतना समझ में आया। तो अब हम लोग ध्यान स्टेप बाय स्टेप हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे प्रोफेस वन, फिर मेटाफेज वन, फिर एनाफेज वन, फिर टेलोफेज वन, ठीक है। फिर हम लोग जंप करेंगे किसकी तरफ, मियोसिस टू की तरफ। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। तो आ जाओ, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कार्योकाइनेसिस वन, ठीक है। कार्योकाइनेसिस वन मतलब क्या कि सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, न्यूक्लियर का डिवीजन करेंगे, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, न्यूक्लियस का डिवीजन करेंगे, उसे हम लोग क्या कहते हैं, कार्योकाइनेसिस। अब ये कार्योकाइनेसिस का जो पहला स्टेप है उसे मैं क्या कहता हूं, प्रोफेस वन, ठीक है। अब ये prophase one is the longest phase, ठीक है। जो प्रोफेस वन है ना, ये सबसे लंबा फेस होता है किसी भी Cell Division के अंदर। हमारे जो कार्योकाइनेसिस है उसके अंदर सबसे लंबा फेस कौन सा है, प्रोफेस वन। देखो यहां पे लिखा है it is the longest phase. कितना लंबा हो सकता है पता है आप लोग को? कभी कभी ये, ठीक है, कभी कभी ये सिक्स मंथ तक जा सकता है। कितने? सिक्स मंथ तक लंबा हो सकता है। समझ रहे हो कितना लंबा फेस है, ठीक है, कितना लंबा फेस है हमारा लॉन्ग, हमारा प्रोफेस वन, ठीक है। अब इस प्रोफेस वन को टोटल में आपकी बुक ने पांच इसमें डिवाइड किया, पांच पार्ट्स में डिवाइड किया। सबसे पहला क्या है, लिप्टोटीन, सॉरी ओके सॉरी सॉरी, तो सबसे पहला क्या है, लिप्टोटीन, ठीक है, लिप्टोटीन। उसके बाद क्या है, जाइगोटीन, फिर है पैचिटीन, उसके बाद है डिप्लोटीन और हमारा क्या है, डाइकाइनेसिस, ठीक है। समझ में आ रही बात? तो ये पांच आप लोग को याद करना है, ठीक है, पांच आप लोग क्या करना है, याद करना है। समझ में आ रही बात, ठीक है। इसको कैसे याद करोगे, देखो मेरे पास एक निमोनिक है, लेजी लेजी पीडी, ठीक है, ऐसे याद कर लो, ये दो वर्ड याद कर लो, लेजी पीडी, ठीक है। पीडी नाम की कोई एक लड़की है, ठीक है, आ, है कोई लड़की जिस जो क्या है बहुत ही ज्यादा लेजी है, तो ले, लेजी से तुम लोग क्या याद करोगे, लिप्टोटीन, ठीक है। जेड वाई से तुम लोग क्या याद करोगे, जाइगोटीन, फिर पी से क्या याद करोगे तुम लोग, पैकिटीन, फिर एक डी से क्या याद करोगे, डिप्लोटीन, और एक डी से क्या याद करोगे तुम लोग, डाइकाइनेसिस। समझ में आ रही बात? ये पांच टोटल स्टेप होते हैं किसके अंदर, प्रोफेस वन के अंदर, ठीक है। अभी आप लोग को समझ में आएगा प्रोफेस वन के अंदर ये पांच स्टेप्स के अंदर हो हो क्या रहा है, ठीक है, क्या क्या चीजें कंप्लीट हो रही है, क्या क्या चीजें नहीं हो रही है। तो याद करो सबसे पहला स्टेप क्या होता है, लिप्टोटीन। सबसे पहला स्टेप प्रोफेज के अंदर क्या होता था कि जितने भी क्रोमोसोम्स होते हैं, ठीक है, जितने भी क्या होते हैं क्रोमोसोम्स होते हैं, वो सारे एक जगह पे कंडेंस होना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है, एक जगह पे क्या होने लगते हैं, कंडेंस होना चालू हो जाते हैं। तो for example this is the cell, ठीक है, सेल के अंदर क्या है, सेल, सेल के अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है और इस मेम्ब्रेन में क्या होने लग रही है, जो सेल, जो क्रोमोसोम्स है वो क्या होने लग रहे हैं, एक जगह पे कंडेंस होने लग रहे हैं, ठीक है। क्रोमोसोम्स क्या हो रहे हैं, एक जगह पे कंडेंस हो रहे हैं। तो कुछ ऐसे क्रोमोसोम्स थे, ठीक है, कुछ ऐसे टाइप के क्रोमोसोम्स थे, इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं सिस्टर क्रोमेटिड। एस फेस में सिखाया था ना मैंने आप लोग को, तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, सिस्टर क्रोमेटिड। तो कुछ ऐसे क्रोमोसोम्स हैं जो क्या होने लग रहे हैं, धीरे धीरे कंडेंस होने लग रहे हैं, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, सिंपल है। यहाँ पे मैंने दो क्रोमोसोम बना दिए, ठीक है, दो क्रोमोसोम नहीं बोल सकते इसको, और मैंने कहा दो सिस्टर क्रोमेटिड बना दिए, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, it is a two sister chromatid. तो सबसे पहले लिप्टोटीन में क्या होता है, कंडेंसेशन, ठीक है, लिप्टोटीन लपेटना, तो क्या कर रहे हो आप, लिप्टोटीन को ऐसे याद रख लो, लपेट रहे हो। तो आप लोग सबसे पहले क्या कर रहे हो, जितने भी क्रोमोसोम्स है ना उसको क्या कर रहे हो, लपेट रहे हो, ठीक है। इसके अंदर जितने भी डीएनए है वो सारे क्या हो रहे हैं, एक जगह पे कंडेंस होना स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है, एक जगह पे क्या हो रहे हैं, कंडेंस होना स्टार्ट हो रहे हैं। दूसरा चीज क्या है, ठीक है, दूसरा चीज है हमारा जाइगोटीन, ठीक है, दूसरा चीज क्या है हमारा जाइगोटीन। अब जाइगोटीन में क्या होता है, ध्यान दो, ठीक है, जाइगोटीन में क्या होता है, ये जो जितने भी क्रोमोसोम्स एक दूसरे से कंडेंस हुए थे ना, अब ये एक दूसरे के पास पास आने लगते हैं, ठीक है, ये दो क्या होने लगते हैं, एक दूसरे के पास पास आने लगते हैं, एक दूसरे के आमने सामने आने लगते हैं। समझ में आ रही है बात? तो देखो, ठीक है, तो ये एक सेल है, ये आपका एक नॉर्मल सा सेल है, ठीक है, और सेल के अंदर क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है, सेल के अंदर क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। तो अब ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या करेगी, ध्यान से सुनो, अब ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या करेगी, इसके अंदर जितने भी क्रोमोसोम्स थे, दैट इज सिस्टर क्रोमेटिड थे, वो एक दूसरे के आमने सामने आने लगते हैं, ठीक है। तो for example this is the one sister chromatid, ठीक है, फिर इसके साथ में क्या था, एक अनदर सिस्टर क्रोमेटिड, समझ में आ रही है बात, ठीक है। फिर इसके बाद क्या था, एक यहां पे मैंने एक और बनाया है एंड दिस, ठीक है। सो ये दो सिस्टर क्रोमेटिड है और ये दोनों क्या आने लगे, एक दूसरे के आसपास आने लगे, ठीक है, एक दूसरे के आने लगे, दोनों एक दूसरे के पास पास आ रहे हैं। समझ में आ रही है इतनी बात, ठीक है, समझ में आ रही है, समझ समझा। अब देखो इसके अंदर क्या होने लगा, ठीक है, ये दोनों अपने आसपास क्यों आ रहे हैं, बिकॉज इसके बीच में एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो रहा है, ठीक है, इनके बीच में क्या फॉर्म हो रहा है, एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो रहा है। समझ में आ रही बात, यहां पे, यहां पे इनके बीच में क्या फॉर्म हो रहा है, एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो रहा है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स, ठीक है, इस कॉम्प्लेक्स को हम लोग क्या बोलते हैं, दैट इज साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स, ठीक है। इसे हम लोग क्या कहते हैं, साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स। और ये कॉम्प्लेक्स क्या करने लगता है, एक दूसरे को अपने पास पास करने लगता है। अब ये क्यों कर रहा है तुम लोगों को समझ में आएगा, क्योंकि इसका जो अगला स्टेप है ना, ठीक है, इसका जो अगला स्टेप है उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस होने वाली है, ठीक है, उसके उसके अंदर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस होने वाली है, दैट इज रिकॉम्बिनेशन, ठीक है। रिकॉम्बिनेशन क्या होती है वो आप लोग को समझना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो क्या बोला मैंने, इसके अंदर जो सेट ऑफ सिस्टर क्रोमेटिड है, ठीक है, क्या बोला मैंने, इसके अंदर जो सेट ऑफ सिस्टर क्रोमेटिड है वो क्लोज आने लगती है, वो क्या आने लगती है, क्लोज आने लगती है। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं साइनेप्सिस, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, साइनेप्सिस, कहीं लिख लो, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, साइनेप्सिस, ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, साइनेप्सिस। अब किस कोई भी बच्चा इसको साइनेप्स के साथ कंफ्यूज नहीं करेगा। देखो साइनेप्स क्या होता है, कभी भी आप साइनेप्स, कभी भी आप क्या करोगे, एक फॉर एग्जांपल ये नर्व सेल है, ठीक है, नर्व सेल है जो हमारे ब्रेन में प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो ये एक न्यूरॉन है और उसके एक नीचे एक दूसरा न्यूरॉन है, ठीक है, उसके नीचे क्या है, एक दूसरा न्यूरॉन है। तो इसके बीच का जो गैप होता है ना, इसको साइनेप्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, साइनेप्स। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है साइनेप्सिस, ठीक है। यहाँ पे किस किस चीज की बात हो रही है, साइनेप्स, सॉरी, इस यहाँ पे किसकी बात हो रही है, साइनेप्सिस की बात हो रही है। समझ में आ रही है बात, ठीक है। तो ये आपका साइनेप्सिस हो गया। साइनेप्सिस मतलब क्या कि ये दोनों एक दूसरे के पास पास आ रहे हैं, उस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, साइनेप्सिस। किसकी वजह से आ रही है, because because इनके बीच में कोई एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो रहा है, ठीक है। इनके बीच में क्या फॉर्म हो रहा है, एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो रहा है। इस कॉम्प्लेक्स को हम लोग क्या कहते हैं, साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स। और इन दोनों को हम लोग क्या कहेंगे, ये जो दोनों साथ में आ रहे हैं, देखो यहाँ पे दो सिस्टर क्रोमेटिड साथ में आ गए, ठीक है, तो इसको हम लोग बाईवैलेंट भी बोलते हैं, ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, बाईवैलेंट भी बोलते हैं। और अगर मैं बात करूं क्रोमोसोम की, कितने क्रोमोसोम है यहाँ पे देखो, एक दो तीन चार, ठीक है, कितने क्रोमोसोम है टोटल, चार क्रोमोसोम, इसीलिए इसको टेट्राड भी बोलते हैं, ठीक है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, टेट्राड। तो आप बाईवैलेंट भी बोल सकते हो इन दोनों को साथ में, या फिर दोनों को साथ में क्या बोल सकते हो, टेट्राड, ठीक है। टेट्राड मतलब क्या, ये ये जो चार सेट ऑफ क्रोमोसोम वाले हैं ना, ये एक साथ आ गए, ठीक है। इसके बीच में कॉम्प्लेक्स लग गया, जिस कॉम्प्लेक्स को क्या, जिस कॉम्प्लेक्स का नाम क्या है, साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स। और उसके बाद क्या है, सेट ऑफ क्रोमोसोम, ठीक है, ये जो सेट ऑफ हमारे जो सिस्टर क्रोमेटिड है पास पास आ जाते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, साइनेप्सिस, ठीक है। समझ में आ गया। इतनी चीजें होती है किसके अंदर, जाइगोटीन में, ठीक है। इसके अंदर इतनी चीजें किसके अंदर होती है, जाइगोटीन में। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है, नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है दैट इज पैचिटीन। अब pachytene is the most important, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस है ये हमारे प्रोफेज की। ऐसा क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक प्रोसेस चल रहा है जिसको हम लोग कहते हैं रिकॉम्बिनेशन, ठीक है, इसके अंदर एक प्रोसेस चल रहा है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, रिकॉम्बिनेशन। रिकॉम्बिनेशन को ही हम लोग क्रॉसिंग ओवर भी कहते हैं, ठीक है, रिकॉम्बिनेशन को ही हम लोग क्या कहते हैं, क्रॉसिंग ओवर। मतलब क्या है, ठीक है, आप लोग ने देखा होगा, फॉर एग्जांपल अगर आप लड़के हो, ठीक है, जो मेरी वीडियो देख रहा है अगर वो लड़का है, तो अगर आपके घर में कोई भाई है, ठीक है, लड़कों का कोई भाई है या फिर जो लड़की देख रही है उसकी कोई बहन है, क्या आप दोनों की शक्ल एक जैसे दिखती है? बिल्कुल भी नहीं दिखती। ऑल दो क्यों ऐसा क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि देखो आपके जो फादर है, ठीक है, उनका जो स्पर्म है सेम, ठीक है, स्पेम सेम सीमन है, स्पर्म आया, ठीक है। और अगर मैं बात करूं ओवम की, तो आपकी मम्मी की तरफ से कौन सा गैमेट आया, ओवम आया, ठीक है, फादर की तरफ से कौन सा गैमेट आया, स्पर्म आया। अब इसके अंदर फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल आप फीमेल हो, ठीक है, फॉर एग्जांपल आप क्या हो, फीमेल हो, तो फादर की तरफ से जो स्पर्म आएगा उसमें कौन सा क्रोमोसोम होगा, एक्स क्रोमोसोम, और मदर की तरफ से हमेशा एक्स क्रोमोसोम ही आता है, ठीक है। तो दोनों मिलकर क्या बनेगा, यहाँ पे गैमेट बनेगा, that is X and X, और ये इट इज अ गर्ल, ये क्या बनेगी, एक गर्ल बनेगी। वैसे ही अगर आपकी कोई बहन होगी, ठीक है, अगर आपकी कोई छोटी बहन होगी, उसके अंदर भी तो सेम चीजें हुई है, ठीक है, उसके अंदर भी तो सेम चीज है, मतलब फादर से एक्स क्रोमोसोम आया था और मदर से क्या आया है, एक्स क्रोमोसोम, मतलब उसके अंदर भी एक्स और एक्स क्रोमोसोम आया। इसका मतलब दोनों के अंदर, ठीक है, आपके और आपके सिस्टर के अंदर, दोनों के अंदर सेम टू सेम क्रोमोसोम आए हैं, फादर के साइड से भी और मदर के साइड से भी। इसका मतलब आप लोग को फिजिकली और जेनेटिकली एकदम सेम होना चाहिए, मतलब आपका जो स्ट्रक्चर है, फंक्शन है, फेस का स्ट्रक्चर है, बॉडी का स्ट्रक्चर है, वो एकदम क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। बट ऐसा होता है क्या? ऐसा नहीं होता, ठीक है, ऐसा नहीं होता, थैंक्स टू नेचर ऐसा बिल्कुल नहीं होता, बिकॉज ऑफ रिकॉम्बिनेशन, ठीक है, बिकॉज ऑफ रिकॉम्बिनेशन। आखिरकार रिकॉम्बिनेशन में ऐसा क्या हो रहा है जिससे हर एक चीज चेंज हो जा रही है? तो देखो मैं आपको बताता हूं रिकॉम्बिनेशन में क्या होता है। दिस इज, ये एक सेल है, ठीक है, और ये सेल की क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, समझ में आ रही बात, ठीक है, ये सेल है और सेल की क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। अच्छा, यहां पे मैंने क्या बोला था कि ये दोनों एकदम पास पास आ गए थे। अब पास पास होने की वजह से, ठीक है, ये एक क्रोमेटिड, ठीक है, ये एक क्रोमेटिड, और जो नेक्स्ट क्रोमेटिड है ये कुछ ऐसे आगे से निकल जाएगा, ठीक है, ये कुछ ऐसे आगे आ जाएगा, और इसके बाजू वाला जो क्रोमोसोम था, ठीक है, इसके बाजू वाला जो क्रोमोसोम था, कौन सा कलर लिया था, येलो, ठीक है, तो इसके बाजू वाला जो क्रोमोसोम था वो कुछ ऐसे इसके ऊपर क्रॉस कर जाएगा बच्चों, ठीक है, वो क्या कर जाएगा, ऐसे इसके ऊपर क्रॉस कर जाएगा। समझ में आ रही है बात, ठीक है, ये दोनों तो ऐसे ही रहेंगे, यहाँ पे ये, यहाँ पे ये, ठीक है, ये एक क्रोम सिस्टर क्रोमेटिड, ये एक सिस्टर क्रोमेटिड, तो ये दोनों तो ऐसे ही रहेंगे, लेकिन ये जो दो क्रोमोसोम है ना, इसके ऊपर क्या कर जाएंगे, क्रॉस कर जाएंगे, और अभी भी इनके बीच में वो कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट है, ठीक है, अभी भी इनके बीच में क्या प्रेजेंट है, कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट है। इतनी बातें समझ में आ रही है। तो इनके बीच में कॉम्प्लेक्स अभी भी प्रेजेंट होगा, लेकिन ये दोनों क्या कर जाएंगे, एक दूसरे के ऊपर क्रॉस कर जाएंगे। अब क्रॉसिंग ओवर है क्या, ठीक है, क्रॉसिंग ओवर है एक्सचेंज ऑफ जेनेटिक मटेरियल, ठीक है, क्या है ये, exchange of genetic material, ठीक है। क्या है crossing over? It is the exchange of genetic material. मतलब आपका जो जेनेटिक मटेरियल है ना वो एक दूसरे से क्या हो जाता है, एक्सचेंज हो जाता है। और ये टोटली, ठीक है, जो जेनेटिक मटेरियल का एक्सचेंज हो रहा है ना ये टोटली अनप्रेडिक्टेबल है, मतलब इंडिपेंडेंट है। मतलब कोई भी जीन यहां से उठ के वहां जा सकता है और वहां का जीन यहां से आ सकता है। मतलब ये जो येलो कलर का मैंने आप लोग को दिखाया है, ठीक है, येलो कलर का मैंने आपको जो क्रोमेटिड दिखाया है, वो येलो कलर का क्रोमेटिड कुछ कुछ क्रोमे कुछ अपना येलो कलर वो किसको दे देगा, ये ब्लू कलर वाले को दे देगा। मतलब वो अपने कुछ किसको दे देगा, अपने जो जीन है वो कुछ किसको दे देगा, ब्लू कलर वाले को दे देगा। साथ ही साथ जो ब्लू कलर वाला है, ठीक है, वो अपने जीन थोड़े बहुत किसको दे देगा, इस येलो कलर वाले को दे देगा। समझ रहे हो? तो मतलब यहाँ पे क्या होता है, एक्सचेंज ऑफ जेनेटिक मटेरियल। इसी चीज को हम लोग क्या कहते हैं, रिकॉम्बिनेशन। और रिकॉम्बिनेशन में हम लोग क्या कहते हैं, क्रॉसिंग ओवर। समझ में आई बात? ठीक है, समझ में आया क्यों ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और रिकॉम्बिनेशन कहां पे होती है, हमेशा याद रखना it is only happen in pachytene. क्योंकि एमसीक्यू में कभी कभी पूछा जाता है कि रिकॉम्बिनेशन कौन से फेस में हो रही है, प्रोफेस के कौन से फेस में हो रही है, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए it is happen in pachytene. इतनी बातें समझ में आ गई, ठीक है, समझा। तो ऐसे ही ये अपना जो ये जो येलो वाला है ये कुछ अपने किसको दे देगा, ये जो येलो वाला है ये क्या कर लेगा, कुछ ले लेगा इस ब्लू वाले से, ठीक है, ब्लू वाले से कुछ क्या ले लेगा, जीन्स ले लेगा। और फिर ये जो ब्लू वाला है, ठीक है, ये जो ब्लू वाला है ये भी क्या कर लेगा, येलो वाले के कुछ जीन्स यहाँ पे रख लेगा। और ये टोटली इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है, टोटली इंडिपेंडेंट होता है। हर बार ये जो एक्सचेंज हो रहा है ना जेनेटिक मटेरियल का, ये टोटली अलग होता है। इसीलिए जितने भी जेनेटिक कैरेक्टर है, ठीक है, इस जीन के जेनेटिक कैरेक्टर और इस जीन के जेनेटिक कैरेक्टर बहुत ही ज्यादा वेरी करेंगे। इसीलिए आपके भाई के और आपके बहन के जो फेस स्ट्रक्चर है, ठीक है, फेस स्ट्रक्चर है, बॉडी स्ट्रक्चर है, जो वॉइसेस है, वो सब कुछ क्या होती है, डिफरेंट होती है बिकॉज ऑफ रिकॉम्बिनेशन। समझा इतना? ठीक है, इतनी ईजी है। यही सारी चीजें होती है किसके अंदर, पैचिटीन में। नेक्स्ट जो हमारा है, ठीक है, नेक्स्ट जो हमारा है दैट इज डिप्लोटीन। डिप्लोटीन में क्या हो रहा है, देखो डिप्लोटीन में बहुत सिंपल है, देखो यहां पे ये हमारा सेल है, ठीक है, सेल के अंदर हमारी क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। अब डिप्लोटीन में रिकॉम्बिनेशन कंप्लीट हो गया, ठीक है, रिकॉम्बिनेशन क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। लेकिन अभी भी, ठीक है, देखो रिकॉम्बिनेशन कंप्लीट हो गया, लेकिन अभी भी ये जो जो क्रोमेटिड है ना, ये एक दूसरे से सेपरेट नहीं हो पा रहे, ठीक है, एक दूसरे से क्या हो रहे हैं, सेपरेट नहीं हो पा रहे। ऐसा क्यों? यहां पे ये क्रोमेटिड लगा है, ठीक है, समझ रहे हो, और इसके ऊपर कुछ येलो वाला डीएनए आ गया, ठीक है, इसके ऊपर कुछ येलो वाला डीएनए आ गया। वैसे ही सेम टू सेम जो येलो वाला था, ये येलो वाला अपना क्रोमेटिड, ठीक है, इसके ऊपर कुछ ब्लू वाले डीएनए आ चुके हैं, ठीक है, इसके ऊपर क्या आ चुके हैं, थोड़े ब्लू वाले डीएनए आ चुके हैं। समझ में आ रही है बात? और नेक्स्ट हमारा क्या था, क्रोमोसोम, ये वाला, इसको तो कोई फर्क नहीं पड़ा, ठीक है। अब देखो इनके बीच का ये जो कॉम्प्लेक्स था ये ये हो गया, डिसॉल्व हो गया, ठीक है। इसके बीच का जो कॉम्प्लेक्स था वो क्या हो गया, डिसॉल्व हो गया। अब ये कॉम्प्लेक्स ही तो इन दोनों को पकड़ के रखा था, ठीक है। अब ये जो कॉम्प्लेक्स था वही क्या कर रहा था, इन दोनों को पकड़ के रखा था। अब जैसे ही कॉम्प्लेक्स डिसॉल्व हुआ, ये दोनों बोलेंगे यार अब अलग होना चाहते हैं, ये दोनों अलग होना चाहते हैं, अलग होना चाहते हैं, ठीक है। अलग नहीं हो पा रहे अभी भी ये लोग, लेकिन ये लोग क्या हो रहे हैं, अलग होना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा है, यहाँ पे कुछ एक्स जैसा स्ट्रक्चर बन रहा है, ठीक है, दिख रहा है यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे देखो कुछ एक्स जैसा स्ट्रक्चर बन रहा है, सिमिलर टू यहाँ पे भी कुछ एक्स जैसा स्ट्रक्चर बन रहा है। इसको बोलते हैं हम लोग कियास्माटा, ठीक है। इस एक्स जैसे स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, इसको हम लोग कहते हैं कियास्माटा। समझ में आ रही है बात, ठीक है। ये जो स्ट्रक्चर बन रहा है इसे हम लोग क्या कहते हैं, कियास्माटा, ठीक है। ये जो एक्स जैसा स्ट्रक्चर बन रहा है ये वाला, ठीक है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, कियास्माटा, समझा, ठीक है। ये दोनों अलग नहीं हो पा रहे हैं, ये दोनों अलग नहीं हो पा रहे, जिसकी वजह से, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पे एक एक्स जैसा कॉम्प्लेक्स, अब ये दोनों अलग होने की कोशिश कर रहे कर रहे हैं लेकिन नहीं हो पा रहे। सो कुछ एक्स जैसा स्ट्रक्चर बन रहा है, इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, चियास्माटा, कियास्माटा, कैसे भी रीड कर लो, बस आपको स्पेलिंग पता होनी चाहिए, क्योंकि बायोलॉजी आपको, क्योंकि एग्जाम आपको लिखनी है, ठीक है, तो आपको स्पेलिंग पता होनी चाहिए। समझा यहां तक, ठीक है, डिप्लोटीन तक समझा। लास्ट हमारा जो प्रोसेस है, ठीक है, दैट इज डायकाइनेसिस। लास्ट हमारा जो प्रोसेस है दैट इज डायकाइनेसिस. इसके अंदर क्या होगा, देखो ये जो प्रोसेस है, ठीक है, ये जो प्रोसेस है ये एग्जैक्ट जो हम लोग पहले प्रोसेस पढ़ते थे ना, ठीक है, पहले जो प्रोसेस पढ़ रहे थे उसकी तरह प्रोसेस है। मतलब इसके अंदर जितने भी दूसरे सेल ऑर्गेनेलीज है वो क्या होने लगेंगे, डिसअपियर होने लगेंगे। साथ ही साथ जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन थी, ठीक है, जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन थी ये भी क्या होने लगेगी, डिसअपियर होने लगेगी। समझ में आ रही है, ठीक है, समझ रहे हो? तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या होने लगी, डिसअपियर होने लगी। इसके बाद का जो प्रोसेस है, ठीक है, इसके बाद का जो प्रोसेस है वो सेम टू सेम है, इससे ज्यादा कुछ भी ज्यादा चेंजेस नहीं होंगे, ठीक है, इससे ज्यादा कुछ भी चेंजेस नहीं होंगे। तो अब यहाँ पे क्या क्या फॉर्म हुआ था, ध्यान दो, ठीक है, यहाँ पे एक क्रोमोसोम फॉर्म हुआ था, ठीक है, यहाँ पे एक क्रोमोसोम फॉर्म हुआ था और यहाँ पे एक ब्लू वाला क्रोमोसोम था। इस ब्लू वाले क्रोमोसोम पे, ठीक है, इस ब्लू वाले क्रोमोसोम पे कुछ येलो कलर के डीएनए आ गए थे, ठीक है, येलो कलर के आ गए थे, डीएनए आ गए थे। अब इस स्पेस में क्या हो जाते हैं, दोनों सेपरेट हो जाते हैं, ठीक है। जैसे ही सेपरेट हुए तो यहाँ पे एक दूसरा क्रोमोसोम बन गया, ठीक है, इस क्रोमोसोम पे क्या थे, ब्लू वाले के कुछ डीएनए लगे होंगे, सही है, इसके ऊपर क्या लगे रहेंगे, कुछ कुछ ब्लू वाले के डीएनए लगे रहेंगे और यहाँ पे दूसरा क्रोमोसोम, समझ रहे हो। अब यहाँ पे क्या हो चुकी है, क्रॉसिंग ओवर कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पे क्या हो चुकी है, क्रॉसिंग ओवर कंप्लीट हो चुकी है और धीरे धीरे क्या होने लगेंगे, ये जो सेल्स हैं ये क्या होने लगेंगे, सॉरी जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो क्या होने लगेगी, डिसअपियर होने लगेगी। साथ ही साथ ये जितने भी हैं ये सारे क्या हो जाएंगे, पूरी तरह से कंडेंस हो जाएंगे, ठीक है। बहुत सारी चीजें हुई थी प्रोफेज के अंदर, वो सारी की सारी चीजें अब डायकाइनेसिस में होने लगेंगी, ठीक है। इतना समझा, डायकाइनेसिस समझा। वापस एक बार देख लो, ठीक है, वापस प्रोफेज वन देख लो एक बार स्टार्टिंग से। क्या बोला था मैंने, प्रोफेस वन में सबसे पहला कौन सा था, लिप्टोटीन। देखो प्रोफेस वन आगे चल के पांच पार्ट में डिवाइडेड है। सबसे कौन कौन सा पार्ट है, एक है लिप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकिटीन, डिप्लोटीन और डायकाइनेसिस, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है, समझ में आ रही बात? ये बहुत ही लंबा प्रोसेस है, बहुत ही बहुत ही टाइम लगता है हमारा प्रोफेस वन होने में। सबसे लेंदी प्रोसेस प्रोफेस वन ही है, ठीक है, जिसमें हम लोग जिसको हम लोग ने कैसे याद किया था, लेजी पैडी से, ठीक है, इसको हम लोग ने ऐसे याद कर लिया। उसके बाद मैं बात करूं तो लिप्टोटीन की अगर मैं बात करूं तो लिप्टोटीन में जनरली क्या हो रहा था, कंडेंसेशन हो रहा था, ठीक है। थोड़ा थोड़ा क्या होने लगे थे, जो सिस्टर क्रोमेटिड थे वो क्या होने लगे हैं, कंडेंस होने लगे, तो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर फॉर्म हो रहा था, ठीक है। फिर मैं बात करूं किसका, जाइगोटीन का, ठीक है, जाइगोटीन का। तो जाइगोटीन में क्या होने लगे, जो सिस्टर क्रोमेटिड थे वो एक दूसरे के पास पास आने लगे because of some complex this is known as synaptonemal complex, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स। इतनी बातें क्लियर है। और इस प्रोसेस को, पास आने वाली इस प्रोसेस को हम लोग ने क्या कहा, साइनेप्सिस, ठीक है। इसको हम लोग ने क्या कहा, साइनेप्सिस। साइनेप्सिस समझ में आ गया, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। उसके बाद इन सबको देखो, यहाँ पे दो एकदम पास आ गए, तो इस पूरे स्ट्रक्चर को, इस पूरे स्ट्रक्चर को हम लोग बायवेलेंट भी कह सकते हैं या फिर टेट्राड भी कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे चार क्रोमोसोम आ गए। फिर अगर मैं नेक्स्ट बात करूं, ठीक है, नेक्स्ट बात करूं तो यहाँ पे क्या है, पैकिटीन। पैकिटीन के अंदर क्या हुआ, यहाँ पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शन हुआ पैकिटीन के अंदर, that is recombination, ठीक है, that is recombination यहाँ पे हुआ है, समझ में आई बात, ठीक है। फिर इसके अंदर क्या है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस, ठीक है, सॉरी गैसेस बोल रहा हूं, exchange of genetic material. Recombination का मतलब क्या होता है, एक्सचेंज ऑफ जेनेटिक मटेरियल, मतलब इन लोगों ने क्या किया, एक दूसरे में जेनेटिक मटेरियल को एक्सचेंज कर लिया, सही बात है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो था that is diplotene. Diplotene में क्या था कि अब जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म हुआ था वो दोनों क्या हो चुके हैं, कॉम्प्लेक्स पूरा का पूरा डिसॉल्व हो चुका है, मतलब ये दोनों अब अलग होना चाह रहे हैं, ठीक है। ये जो दोनों ऐसे लगे हुए थे ये दोनों क्या हो रहे हैं, अलग होना चाहते हैं। तो यहाँ पे कुछ एक्स जैसा स्ट्रक्चर बनता है, इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, चियास्माटा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्या था हमारा, डायकाइनेसिस। डायकाइनेसिस में क्या हुआ, दोनों अलग हो गए, ठीक है, दोनों अलग हो गए और कुछ इस क्रोमोसोम के पास इसके डीएनए आ गए और कुछ इस क्रोमोसोम के पास इसके डीएनए आ गए। अब यहां पे भी सेम चीजें होंगी, यहां पे भी क्या हो रहा है, इसका जो इसका जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो क्या होने लगेगा, डिसॉल्व होने लगेगा। साथ ही साथ जो सेंट्रोसोम होते हैं, याद करो यहाँ पे कुछ सेंट्रोसोम नामक चीजें होती है जो आगे चल के स्पिंडल फाइबर क्या करेंगी, अपने अंदर से निकालेंगे, ठीक है। ये ये भी क्या होने लगेंगे, अलग अलग डायरेक्शन में मूव होने लगेंगे, ठीक है, अलग अलग डायरेक्शन में क्या होने लगेंगे, मूव होने लगेंगे। ये सारी चीजें किसके अंदर हो रही है, डायकाइनेसिस के बाद। इतना समझा, ठीक है, इतना समझा, इतनी बातें क्लियर है। इसके बाद का जो चीज है ना एकदम सिंपल है, ठीक है, इसके बाद वाली चीजें एकदम एकदम सिंपल है, बस इतना ही यहां तक कॉम्प्लेक्स था थोड़ा बहुत, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, next is metaphase one. Metaphase one में क्या होता है, माइटोसिस में जो होता था वही सेम चीजें होंगी, मतलब यहां पे भी जो अपना आपका जो प्रोफेस वाली जो चीजें चालू हुई थी, मतलब जो डायकाइनेसिस में जो चीजें चालू हुई थी वो सारी की सारी चीजें यहाँ पे क्या हो जाएंगी, कंप्लीट, ठीक है। यहाँ पे सारी चीजें क्या हो जाएंगी, कंप्लीट, मतलब प्रॉपर कंडेंसेशन हो जाएगा, प्रॉपर जो सेंट्रोसोम थे वो अलग अलग डायरेक्शन में आ जाएंगे, ठीक है, एक अलग अलग पोल पे आ जाएंगे। फिर साथ ही साथ जो क्रोमोसोम्स थे, ठीक है, जो मैंने अभी आप बताया था ना सिस्टर क्रोमेटिड, तो यहां पे एक क्रोमोसोम बनाया मैंने, ठीक है, कुछ ऐसा बना देता हूं मैं अब, ठीक है। और उसके बाद क्या था नेक्स्ट, कुछ ऐसा था, ठीक है, और इसके पास क्या थे, कुछ येलो येलो वाले क्रोमोसोम्स थे, ठीक है, उनके कुछ डीएनए यहाँ पे लगे हुए थे, सही बात है, क्योंकि यहाँ पे क्या हुई है, क्रॉसिंग ओवर हुई है। साथ ही साथ यहाँ पे ये येलो वाले, इसके ऊपर क्या लगे हुए हैं, ब्लू वाले जो क्रोमोसोम है उसके कुछ डीएनए लगे हुए हैं, ठीक है, उसके कुछ क्या लगे हुए हैं, डीएनए लगे हुए हैं। साथ ही साथ यहाँ पे हमारा दूसरा नॉन सिस्टर क्रोमेटिड। समझ में आया बात, ठीक है, समझ में आया, इतनी बातें क्लियर है। ऐसे ही बहुत सारे क्रोमोसोम्स इसके ऊपर अरेंज हो जाते हैं, ठीक है, बहुत सारे क्रोमोसोम्स क्या हो जाते हैं, एक दूसरे के ऊपर अरेंज हो जाते हैं। अब मेटाफेज वन में क्या होगा, मेटाफेज वन में ये सारे के सारे एक इक्विटोरियल प्लेन पे आ जाएंगे, ठीक है, जिसे मेटामेरिक प्लेन भी कहते हैं, ठीक है, ठीक है, ये एक इक्विटोरियल प्लेन पे आ जाएंगे जिसे मेटामेरिक प्लेट भी कहते हैं, ठीक है, मेटामेरिक प्लेट भी कहते हैं। मेटामेरिक प्लेट मतलब एक सेंटर में आ जाएंगे सबके सब, ठीक है, सबके सब क्या आ जाएंगे, एक सेंटर में आ जाएंगे। और साथ ही साथ जो हमारा सेंट्रोसोम था, it is our centrosome, ठीक है, ये क्या करने लगेगा, स्पिंडल फाइबर रिलीज करने लगेगा, ठीक है, क्या करने लगेगा, स्पिंडल फाइबर रिलीज करने लगेगा। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, इतनी बातें सिंपल सी बात है सर, समझ गया, ठीक है। अब यहां पे हमारा खत्म हो जाता है मेटाफेज वन। फिर आगे चलो, फिर हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं एनाफेज वन की, ठीक है। तो एनाफेज वन में क्या हुआ, देखो ये है हमारा एनाफेज वन, ठीक है। एनाफेज मतलब ये हमारा सेल है, सेल के अंदर कौन कौन सी चीजें थी, सेल के अंदर था हमारा एक ऐसा क्रोमोसोम था, ठीक है, और इसके बाजू में एक ब्लू कलर वाला क्रोमोसोम था। इस ब्लू वाले पे कुछ येलो के डीएनए प्रेजेंट है, मतलब यहाँ पे कुछ इसके डीएनए प्रेजेंट होंगे, कुछ यहाँ इसके डीएनए प्रेजेंट होंगे, सेम टू सेम। अब इसको थोड़ा सा ऊपर बना लेते हैं, थोड़ा सा ऊपर बना लेते हैं। यहाँ पे मुझे क्या दिखाना है, एनाफेज में कौन कौन सी चीजें हो रही हैं वो आपको दिखाना है। फिर अगर मैं नेक्स्ट बात करूं तो यहाँ पे कुछ ऐसा सा सिस्टर क्रोमेटिड प्रेजेंट है और यहाँ पे क्या है आपके कुछ ब्लू वाले डीएनए प्रेजेंट है, और लास्ट हमारा रेड कलर, ठीक है, लास्ट हमारा क्या है, रेड कलर, मतलब ये वाला क्रोमोसोम, ठीक है। इतना समझा, इतना समझ में आया, एकदम इजी है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारा जो सेंट्रोसोम था, ठीक है, सेंट्रोसोम था, यहाँ पे एक सेंट्रोसोम, यहाँ पे एक सेंट्रोसोम। ये सेंट्रोसोम क्या कर रहा था, ये सेंट्रोसोम स्पिंडल फाइबर दे रहा है, ठीक है। ये सेंट्रोसोम क्या कर रहा है, स्पिंडल फाइबर दे रहा है। और ये स्पिंडल फाइबर कहां पे अटैच होते हैं, याद करो मैंने आपको बताया था, ये डायरेक्ट सेंट्रोमियर पे अटैच नहीं होते, ठीक है। यहाँ पे एक दूसरा केमिकल लगा हुआ होता है इसके ऊपर, ठीक है, यहाँ पे एक केमिकल लगा हुआ है, यहाँ पे एक केमिकल लगा हुआ है। इसे क्या कहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं काइनेटोकोर, समझा, इसे हम लोग क्या कहते हैं, काइनेटोकोर। काइनेटोकोर से जाके ये अटैच हो जाएगा, ठीक है, और ये जाके ये इससे अटैच हो जाएगा। समझ में आ रही है बात। अब देखो माइटोसिस के अंदर क्या हुआ था, माइटोसिस के अंदर जो दो सिस्टर क्रोमेटिड थे ना, वो बीच में से फट गए थे, याद है, बीच में से क्या हो गए थे, फट गए थे, जिसकी वजह से देखो बीच में से फटे थे, जिसकी वजह से आधे आधे क्रोमोसोम शिफ्ट हो गए, कुछ आधे ऊपर चले गए, कुछ आधे क्या हो गए, नीचे चले गए, सही बात थी। तो वहां पे इक्वली चीजें डिवाइड हो गई थी, लेकिन यहां पे ऐसा नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पे ऐसा नहीं होगा। ये टोटल, ये क्रोमोसोम है, ये क्रोमोसोम है, ठीक है, तो ये क्रोमोसोम उठ के ऊपर चला जाएगा और ये क्रोमोसोम उठ के नीचे चले जाएंगे, मतलब आधे आधे क्रोमोसोम, ठीक है, आधे आधे क्रोमोसोम ऊपर साइड चले जाएंगे और आधे क्रोमोसोम को नीचे साइड खींच लिया जाएगा। समझ में आ रही बात? ये होता है हमारे एनाफेज में। माइटोसिस में यही डिफरेंस है, माइटोसिस और मियोसिस में मेनली ये एक डिफरेंस है और रिकॉम्बिनेशन वाला एक डिफरेंस है। क्या होता है यहाँ पे कि माइटोसिस में क्या किया गया था, चीजों को ऐसे ऐसे थे ना क्रोमोसोम, तो उनको ऐसे बीच से फट गए थे, ठीक है, बीच से क्या हो गए थे, ऐसे फट गए थे, यहाँ आधे क्रोमोसोम ऊपर चले गए, आधे क्रोमोसोम नीचे चले गए, लेकिन इसके अंदर नहीं होता, ठीक है, इसके अंदर दोनों सेपरेट नहीं होते। इसमें ये वाले जो क्रोमोसोम है ये ऊपर चले जाएंगे और ये वाले जो क्रोमोसोम है वो नीचे चले जाएंगे, इनकी नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के साथ, ठीक है, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के साथ ही साथ ये दूसरे दूसरे पोल पे चले जाएंगे। ये किसके अंदर होगा, एनाफेज के अंदर होगा, ठीक है, ये किसके अंदर होगा, एनाफेज के अंदर होगा। इतनी बातें समझ में आ रही है, समझा इतना, ठीक है। इसका मतलब जब आगे चल के, ठीक है, आगे चल के जो टीलोफेज, सॉरी टीलोफेज वन है यहाँ पे, ठीक है, वन लिखना बोलिएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं, यहाँ पे लिखा है, हाँ यहाँ पे लिखा है। तो चलो इसमें क्या होगा, एक सेल बना, ठीक है, एक सेल बना, यहाँ पे इसका सेंट्रोसोम, यहाँ पे इसका सेंट्रोसोम, ठीक है, यहाँ पे इसका सेंट्रोसोम था, वहां पे उसका सेंट्रोसोम था, इसके पास एक सेल, एक क्रोमोसोम आ गया, एक सिस्टर क्रोमेटिड आ गया, ऐसा बोल सकते हैं हम लोग, ठीक है, जिसमें क्या प्रेजेंट है, जिसमें यहाँ पे जो जहां पे क्या हुआ था, रिकॉम्बिनेशन हुआ था ना, तो रिकॉम्बिनेशन वाले डीएनए प्रेजेंट है, ठीक है, रिकॉम्बिनेशन वाले डीएनए प्रेजेंट है, सही बात है। तो यहाँ पे कुछ येलो वाला पार्ट प्रेजेंट है और सेम जो येलो वाला डीएनए था, ठीक है, यानी येलो वाला जो क्रोमोसोम था वो कहाँ गया, नीचे आ गया, जिसके अंदर कुछ ब्लू वाले पार्ट्स प्रेजेंट प्रेजेंट होंगे। और लास्ट हमारा कौन सा बचा, दैट इज रेड वन, ठीक है, ये हमारा प्रेजेंट। समझ में आई बात? तो कुछ ऐसा सा स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाता है, ठीक है, यहाँ पे कुछ ऐसा सा स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाता है, दिख रहा है, समझ में आ रही बात, ठीक है, यहाँ पे कुछ ऐसा स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाता है। और अब ये, ठीक है, अब ये जो स्ट्रक्चर है, यहाँ पे जो क्रोमोसोम के नंबर है ये रिड्यूस हो चुके हैं हाफ से, मतलब अगर पहले सेल के पास 46 होंगे तो इनके पास 23 और इनके पास क्या हो जाएंगे 23, क्योंकि नंबर किस पे डिपेंड होता है, मैंने आपको बताया है नंबर किस पे डिपेंड होता है, नंबर होता है सेंट्रोमियर पे, कितने नंबर ऑफ सेंट्रोमियर है उतने नंबर ऑफ क्रोमोसोम है। तो यहाँ पे सेंट्रोमियर तो सेम ही है, ठीक है, यहाँ पे भी पहले दो सेंट्रोमियर थे, अब क्या हो गया, एक ऊपर चला गया एक नीचे चला गया, लेकिन मैंने टोटल 46 होता है ना, 46 में बना नहीं रहा क्योंकि बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, तो मैंने आपको दो बना के दिखाया। तो पहले दो क्रोमोसोम थे, एक ऊपर चला गया एक नीचे चला गया, मतलब क्या हो गया, दोनों हाफ में डिवाइड हो गए। समझ में आई बात, दोनों क्या हो गए, हाफ में डिवाइड हो गए। ये इतनी चीजें हुई टीलोफेज वन में। टीलोफेज वन के बाद क्या होता है, ठीक है, टीलोफेज वन के बाद क्या होता है, अच्छा यहाँ पे मैंने एक चीज लिखनी थी, दैट इज साइटोकाइनेसिस, वो रह गया। तो टीलोफेज वन के बाद क्या होगा, साइटोकाइनेसिस।
काइनेसिस वन, ठीक है, साइटोकाइनेसिस वन। साइटोकाइनेसिस वन में क्या होगा, यहाँ पे ऐसे कुछ सेल्स फॉर्म हो जाएंगे, मतलब आपका जो साइटोप्लाज्म है वो क्या होने लगेगा, बीच से डिवाइड होने लगेगा, ठीक है। साइटोप्लाज्म क्या होने लगेगा, बीच से डिवाइड होने लगेगा, समझ में आ रही बात। और यहाँ पे एक क्रोमोसोम, यहाँ पे एक सेट ऑफ क्रोमोसोम, यहाँ पे एक सेट ऑफ क्रोमोसोम, समझ में आ रही बात। और आगे चल के ये सेल दो फेज बना लेगा, मतलब यहाँ पे कुछ यहाँ पे एक सेल बन जाएगा और यहाँ पे सेल बन जाएगा, और इनके अंदर जो क्रोमोसोम के नंबर है दैट इज 23। इतनी बातें क्लियर है, मतलब यहाँ पे एक्चुअल रिडक्शन हुआ है, समझा कैसे हुआ एक्चुअल रिडक्शन, मतलब आधे सेट ऑफ क्रोमोसोम ऊपर चले गए, आधे सेट ऑफ क्रोमोसोम नीचे चले गए। कहां पे हुआ क्वेश्चन आ सकता है, तो कहां पे होता है भैया, एनाफेज में होता है। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। रिकॉम्बिनेशन कहां पे होता है, पैकेनकाइमा में होता है, ठीक है। ये सारी चीजें आप लोग को पता होनी चाहिए, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। अब देखो नेक्स्ट जो फेस आएगा, ठीक है, अब देखो मियोसिस वन खत्म हो गया, ठीक है। मियोसिस वन के बाद, ठीक है, जनरली माइटोसिस में क्या होता था कि जितने भी सेल ये थे आपके सेल्स जो फॉर्म हुए थे यहाँ पे, ठीक है, जो क्रोमोसोम फॉर्म हुए थे वो वापस क्या हो जाते थे, डी सॉरी कंडेंस हो जाते थे, ठीक है, वापस क्या हो जाते थे, डी सॉरी डीकंडेंस हो जाते थे, ठीक है। इंटरफेस में क्या होता, टीलो टीलोफेज में क्या होता था, प्रोफेस का उल्टा, याद करो टीलोफेज क्या है, प्रोफेस का उल्टा, मतलब इसके अंदर वापस क्या होने लगती थी, डीकंडेंसेशन, डीकंडेंसेशन। लेकिन इस यहाँ पे ऐसा नहीं होगा, ठीक है, प्रोफेस के मियोसिस वन के बाद ऐसा नहीं होगा, क्योंकि सेल्स को पता है कि भैया अभी मुझे एक और डिवीजन करनी है, ठीक है, मुझे अभी एक और डिवीजन करनी है, तो यहां पे डीकंडेंसेशन नहीं होगा, सारे के सारे जो क्रोमोसोम्स है वो कंडेंस ही रहेंगे, ठीक है। तो समझ में आई बात। इसके बाद ठीक है, जैसे ही साइटोकाइनेसिस वन होता है, एक एक्स्ट्रा फेज, देखो मियोसिस वन कंप्लीट हो गया, ठीक है, मियोसिस वन हमारा क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। तो जब सेल मियोसिस वन से मियोसिस टू जाता है, ठीक है, मियोसिस वन से जब वो मियोसिस टू स्टार्ट करता है तो उसके बीच में एक छोटा सा टाइम गैप होता है, ठीक है, उस, उसके बीच में एक छोटा सा क्या होता है, टाइम गैप होता है, जिसमें सेल क्या करता है, आराम करता है, रेस्ट करता है, ठीक है। इस फेज को हम लोग क्या कहते हैं, इंटरकाइनेसिस, ठीक है। इस फेज को हम लोग क्या कहते हैं, इंटरकाइनेसिस। इस फेज को आप इंटरफेस से ये नहीं करना, कंफ्यूज मत करना, वो इंटरफेस था, ये क्या है, इंटरकाइनेसिस। इंटरकाइनेसिस को आप रेस्टिंग फेज भी बोल दो, ठीक है। यहाँ पे सेल क्या कर रहा है, रेस्ट, समझा, ठीक है, इतनी बातें समझी। अब जो मियोसिस टू है, ठीक है, जो मियोसिस टू है वो एज इट इज है माइटोसिस की तरह, ठीक है। मियोसिस टू क्या है, एज इट इज है माइटोसिस की तरह। तो देख लो मियोसिस टू में क्या है। मियोसिस टू को मैं डिटेल में नहीं समझाने वाला क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी माइटोसिस समझाया है और माइटोसिस के जितने भी पॉइंट है ना वो सारे के सारे एप्लीकेबल होते हैं माइटोसिस मियोसिस टू के लिए, ठीक है। सारे के सारे पॉइंट आप एज इट इज लिख सकते हो मियोसिस मियोसिस टू में, ठीक है, सारे के सारे आप लिख सकते हो मियोसिस टू में। बस आप लोग क्या करना है, वहां पे प्रोफेस था, यहाँ पे प्रोफेस टू लिख दो, वहां पे मेटाफेज था, यहाँ मेटाफेज टू लिख दो, वहां एनाफेज था, यहाँ एनाफेज टू लिख दो, टीलोफेज टीलोफेज टू लिख दो। समझ में आ रही बात? तो आपको सिर्फ मियोसिस टू करना है। मियोसिस टू कितने पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, याद करो, दो पार्ट में, that is karyokinesis one sorry two, karyokinesis two and cytokinesis.
टू। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। मियोसिस टू आगे चल के वापस दो पार्ट में डिवाइड हो गया, that is karyokinesis two and cytokinesis two. इसके अंदर क्या होगा, देखो सेल रहेंगे कुछ, शॉर्ट में बताता हूं आपको। दो सेल बने थे ना, लेकिन हम लोग एक ही सेल को पढ़ेंगे क्योंकि दूसरे सेल के साथ भी सेम चीजें हो रही है, तो हम लोग सिर्फ क्या कर रहे हैं, एक ही सेल को पढ़ रहे हैं। अब इस एक सेल के अंदर, ठीक है, फॉर एग्जांपल अब मैं इस सेल को नहीं पढ़ूंगा क्योंकि इस सेल के अंदर भी सेम चीजें हो रही है। तो अब इस एक सेल के अंदर क्या होगा, यहां पे ऐसे cell membrane, nuclear membrane present होगी, ठीक है, और इस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर क्या प्रेजेंट होगा, इसके अंदर प्रेजेंट होंगे आपके सिस्टर क्रोमेटिड, ठीक है, आपके क्या प्रेजेंट होंगे, सिस्टर क्रोमेटिड। समझ में आ रही बात? तो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर फॉर्म होगा, ठीक है। और इस ब्लू वाले के पास, ठीक है, ये भी याद रखो, इस ब्लू वाले के पास क्या होंगे, येलो वाले के कुछ डीएनए होंगे, क्योंकि इसने क्या किया है, रिकॉम्बिनेशन किया है, ये आपको पता होना चाहिए। तो अब क्या होगा, ठीक है, अब क्या होगा, सबसे पहले क्या चलेगी, कार्योकाइनेसिस वन। तो कार्योकाइनेसिस वन में क्या चलेगी, सबसे पहले, सबसे पहले चलेगी प्रोफेस वन। प्रोफेस वन में क्या होता है, सिंपल से प्रोफेस टू, सॉरी कार्योकाइनेसिस टू में क्या चलेगी, प्रोफेस टू। तो प्रोफेस टू में क्या होता है, same as prophase of mitosis, same to same. सबसे पहले आपका क्या होगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर होने लगेगी। इसके अंदर कोई पांच स्टेप नहीं होता, सिंगल स्टेप में हो जाता है, ठीक है। इसके अंदर क्या होगी, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या होने लगेगी, डिसअपियर होने लगेगी। साथ ही साथ यहाँ पे क्या फॉर्म हो जाएगा, सेंट्रोसोम फॉर्म हो जाएगा। सेंट्रोसोम दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जाना स्टार्ट कर जाएगा, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। फिर ये किसमें जाएगा, मेटाफेज में, ठीक है। ये फिर किसमें जंप करेगा, मेटाफेज में। तो मेटाफेज में क्या होगा, देखो मेटाफेज में इसके अंदर जितनी भी चीजें शुरू हुई थी, that is जो इसका जो आ, ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है ये गायब होना शुरू हुई थी, ठीक है, ये सारी चीजें क्या हो जाएंगी, कंप्लीट हो जाएंगी मेटाफेज टू में। सो it is, नहीं दिख रहा होगा, इट इज मेटाफेज टू, ठीक है। मेटाफेज टू में क्या हो रहा है, देखो जरा ध्यान से, यहां पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तो क्या हो चुकी है, डिसअपियर, तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अब नहीं बनाना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, एक आपका क्रोमोसोम, ठीक है, एक क्रोमोसोम आपका यहाँ पे और दूसरा वाला ये, ठीक है, एक आ जाएगा। अब ये सारे किसमें अरेंज हो जाएंगे, एक मेटामेरिक प्लेट में, ठीक है। ये सारे, अभी यहाँ पे मैंने सिर्फ एक बनाया ना, यहाँ पे बहुत सारे होंगे और भी तो बहुत सारे होंगे, ठीक है। टोटल कितने होंगे, 23 होंगे। तो ये सारे क्या हो जाएंगे, एक प्लेन पे अरेंज हो जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे भी एक प्लेन होगी, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ऐसे अरेंज हो जाएंगे, ठीक है, यहाँ पे भी एक होगा, यहाँ पे ऐसे अरेंज हो जाएंगे, सही बात है। और आपका जो सेंट्रोसोम था वो अपोजिट डायरेक्शन में चला जाएगा, ठीक है, आपका जो सेंट्रोसोम था वो अपोजिट डायरेक्शन में चला जाएगा, मतलब एक सेंट्रोसोम यहाँ पे और एक सेंट्रोसोम यहाँ पे। फिर ये क्या करने लगेगा, अपना स्पिंडल फाइबर छोड़ने लगेगा। तो स्पिंडल फाइबर जा किस पे लगेगा, ठीक है, इसके काइनेटोकोर पे, यहाँ पे काइनेटोकोर है, यहाँ पे काइनेटोकोर है, फिर ये इसके काइनेटोकोर पे और ये इसके काइनेटोकोर पे, सही बात है, ठीक है। सेम इसका, ये इसके काइनेटोकोर पे स्पिंडल फाइबर जाएगा, ये इसके काइनेटोकोर पे जाएगा और ये इसके काइनेटोकोर पे जाएगा। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है, ओके। यहाँ पे डीएनए येलो का था, मैंने ब्लू का ही बना दिया, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है। ये समझ में आया, ये समझ में आया। अब जैसे ही माइटोसिस में होता था कि जो क्रोमोसोम्स थे, ऐसे क्रोमोसोम्स ही बीच में से क्या हो जाते थे, फट जाते थे, सेम चीज यहां पे भी होगी, ठीक है। ये क्रोमोसोम को क्या करेगा, अपनी तरफ खींचेगा, किसके अंदर होगी वो, एनाफेज।
एनाफेज टू में होगी, ठीक है। एनाफेज टू में क्या होगा, ये क्रोमोसोम्स को अपनी तरफ खींचेगा और क्रोमोसोम कैसे दिखेंगे, क्रोमोसोम एक बंच ऑफ बनाना की तरह दिखेंगे, जैसा मैंने आप लोगों को माइटोसिस में पढ़ाया था ना, ये एक बंच ऑफ बनाना की तरह ऐसे झूलते हुए जाते रहते हैं, मतलब इनका सेंट्रोमियर यहाँ पे रहता है और इनके दो आर्म्स ऐसे रहते हैं और ये ऐसे ऐसे जाते रहते हैं, ठीक है। कुछ ऐसा देखो यहाँ पे बनाया ना मैंने, तो यहाँ पे आपका क्या है, सेंट्रोसोम, ठीक है। यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा, सेंट्रोमियर, यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा, सेंट्रोमियर, और ऐसे आपके क्रोमोसोम इसके तरफ जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे कुछ क्रोमोसोम है जो क्या हो रहे हैं, इसकी तरफ जा रहे हैं। सेम टू सेम यहाँ पे भी कुछ क्रोमोसोम होंगे और यहाँ पे भी क्या होंगे, क्रोमोसोम। दिख रहा है आप लोग को, ठीक है। ये इनको इस साइड से पुल कर रहा है, ये इनको इस साइड से पुल कर रहा है, ठीक है। तो एक बंच अप बनाने की तरह से झूलते हुए जाते हैं और ये इसको इस साइड से पुल कर रहा है, ये इसको इस साइड से पुल कर रहा है। ये सारी चीजें किसके अंदर होती है, एनाफेज टू के अंदर होती है। नेक्स्ट क्या है हमारा, टेलोफेज टू, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, that is telophase two. Telophase में क्या होता है, जनरली प्रोफेज का उल्टा, ठीक है। प्रोफेज का क्या है, उल्टा, मतलब यहाँ पे दो सेल फॉर्म हो गए, यहाँ पे वापस क्या हो जाएंगे, जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो अपीयर होना स्टार्ट हो जाएगी, साथ ही साथ यहाँ पे जो क्रोमोसोम्स है, ठीक है, यहाँ पे जो क्रोमोसोम्स है वो भी इसके अंदर आ जाएंगे और सारे के सारे जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो भी क्या हो जाएगी, वापस अपीयर हो जाएगी, ठीक है। जितने भी जो सेल कंपोनेंट है, सेल ऑर्गेनेलीज है, वो भी क्या हो जाएंगे, अपीयर होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये क्या हो गई, टेलोफेज टू, ठीक है। ये क्या हो गई, टेलोफेज टू। इसके बाद क्या चलेगा, साइटोकाइनेसिस टू, ठीक है। साइटोकाइनेसिस सेम टू सेम है, साइटोकाइनेसिस ऐसा सेल होगा, धीरे धीरे क्या हो जाएगा, वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, मतलब ये जो सेल है ये आगे चल के दो डॉटर सेल में डिवाइड हो जाएगा, जिसका अपना न्यूक्लियस, अपना न्यूक्लियस और ऐसे करके कुछ क्रोमोसोम रहेगा, ठीक है। ये सेल आगे चल के गैमेट्स फॉर्म करेंगे, ठीक है। ये आगे चल के क्या फॉर्म करेंगे, गैमेट्स फॉर्म करेंगे, क्योंकि ये क्या है, जर्म सेल। समझ में आया, ठीक है, समझ में आया आप लोग को मियोसिस टू, ठीक है। मियोसिस टू मैंने इतने डीपली नहीं पढ़ाया आप लोग को, क्योंकि मैंने ऑलरेडी आप लोग क्या पढ़ाया हुआ है, माइटोसिस बहुत अच्छे से पढ़ाया हुआ है, और माइटोसिस के जितने भी पॉइंट मैंने बताए हैं, जितने भी पॉइंट मैंने लिखवाया है आप लोग को यहाँ बोर्ड पे, वो सारे के सारे एप्लीकेबल है मियोसिस टू के लिए भी। बस आप नाम नाम उसमें चेंज कर देना, मियोसिस टू कर देना, ठीक है। Meta anaphase, metaphase, anaphase, telophase, ये सारी चीजें इसमें सब में क्या लगा देना आप लोग, टू लगा देना, ठीक है। बाकी सारी चीज सही है। आप लोग को मैंने मियोसिस करा दिया, ठीक है, मियोसिस वन बहुत अच्छे से करा दिया, ठीक है। मियोसिस वन आप लोगों को समझ में आया होगा, इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, समझ में आई है, ओके। तो यहाँ पे आपका जो लेसन है वो क्या हो जाएगा, खत्म। अगर कुछ भी डाउट है तो वापस एक बार देख लो, क्या पता आप लोगों को समझ में आ जाए। एक वीडियो को थोड़ा सा वापस रिवाइंड करके देख लो, क्या पता आप लोगों को चीजें समझ में आए, अगर नहीं समझ में आई होगी तो ठीक है। अब मुझे तो लगता है कि आप लोगों को हंड्रेड परसेंट चीजें समझ में आ गई हैं। सो अगर आपको चीजें समझ में आई है, अगर आपको कुछ भी नया सीखने के लिए मिला है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, ठीक है। चैनल को क्या कर दो, सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो, और जो हमारा बेल आइकन है उसको ऑल पे सेट कर दो, क्योंकि इसके जो अगले आने वाले लेक्चर्स हैं वो भी आपको मिलते रहें, ठीक है। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।